Welcome to our channel Achievers Educorner. आज आप लोगों का Hindi grammar से रिलेटेड varn टॉपिक लिया गया है, ठीक है। अ, तो लेट्स स्टार्ट दिस टॉपिक. आप लोग इसको अच्छे से देखो और इसके बाद आई होप कि आपका varn से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होगा उसको आप इजीली सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट इट। फर्स्ट की varn कहते किसको है, है ना। तो uh, varn उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सके। तो अब आप सोचोगे कि क्या खंड क्या टुकड़े, है ना। तो यहाँ पे देखो आपके लिए कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, अ, क ख अ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये बिल्कुल सिर्फ ऐसे लिखा रहता है क, ठीक है, तो इसका मतलब होता है क प्लस अ, ठीक है, क प्लस अ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपका देखिए हलंत, दिस इज कॉल्ड हलंत, हलंत लगा हुआ है। तो ये, अ, आप इसको, इसको अब अगर आप चाहोगे कि इसको और छोटा करो, इसको और सेपरेट करो, अ, किसी और varn से, अ, या फिर इसको और छोटा करो, तो वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये स्मॉलेस्ट पार्ट है, ये सबसे छोटा पार्ट है, राइट। तो ये varn कहलाता है, ठीक है। जितने भी varn हैं उनको, उनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया, ठीक है। इट मीन्स varn के दो भेद होते हैं, फर्स्ट इज स्वर varn और दूसरा है व्यंजन varn, ओके, स्वर varn एंड व्यंजन varn, ठीक है। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि स्वर varn कहते किसको है, है ना। तो, अ, स्वर varn जो बिना किसी अन्य varn की सहायता के बोला जाए। तो अभी आप पूछोगे कि, अ, कोई ऐसा भी varn है जो, अ, किसी varn की सहायता से बोला जाता है, तो यस, अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था क प्लस अ, तो ये अ की सहायता से बोला जा रहा है ना। लेकिन अगर हम लोग इन वर्णों को लेते हैं अ से लेके औ तक, ठीक है, तो ये बिना किसी varn की सहायता के बोला जा रहा है ना, अ आ ई ई, इंडिपेंडेंटली इनका उच्चारण किया जा रहा है, राइट। तो ये सारे स्वर varn हैं, ठीक है। स्वर varn की कुल संख्या ग्यारह है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि स्वर वर्णों की संख्या कितनी है, तो ग्यारह। अब स्वर varn के भेद, जो ग्यारह स्वर varn है उनको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, थ्री पार्ट्स में, ठीक है। फर्स्ट है ह्रस्व स्वर, अ ई उ री, ये चार को ह्रस्व स्वर में रखा गया है। तो अब आप पूछोगे कि ये कैटेगरी में डिवाइड करने का क्या बेस है, मतलब कैसे डिवाइड किया गया है। तो जिन स्वरों को, अ, स्वरों के उच्चारण में सबसे कम समय लगता है ना, वो ह्रस्व स्वर होते हैं, राइट। तो इसमें अ ई उ री ये चार जो है ये ह्रस्व स्वर है। ह्रस्व स्वर से दो गुना समय जिस, जिसके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दो गुना समय लगे तो वो दीर्घ स्वर होता है, राइट। तो इसमें आ, बड़ी ई, उ, ए, ए, ओ, औ ये varn आते हैं, ठीक है। वन मोर इज देयर प्लूत स्वर। तो अब आप लोग प्लूत स्वर के जो, अ, यूजेस है उसके बारे में पता नहीं आप लोग जानते हो या नहीं, बस, अ, आप लोग इतना जान लो कि ये जो एक सिंबल है ये स्पेशली संस्कृत के जो श्लोक्स वगैरह होंगे उसमें आप लोग देखते होंगे, ठीक है। तो ये इसमें इसके उच्चारण में तीन ह्रस्व स्वर का समय लगता है और इसका उच्चारण कहाँ किया जाता है, जैसे अगर किसी वर्ण को खींचना हो, खींचना कहने के मतलब आ, आ, श्लोक वगैरह में आप लोग देखते होगे, होगे कि किसी भी आ, आ, शब्द के किसी वर्ण पे आ, मतलब जोर देने के लिए उसको खींचा जाता है, है ना। तो वो खी, खींचने का काम, जैसे आ, हे राम, राइट, तो यहाँ पे आ, ये वर्ण खींचा जा रहा है ना, तो इसके लिए ये ये जो सिंबल है इसका यूज होता है। तो ये प्लूत स्वर में आता है। ओके, नेक्स्ट है सॉरी हाँ व्यंजन वर्ण, ठीक है। तो व्यंजन वर्ण क्या होता है, जिन वर्णों को स्वर वर्ण की सहायता से जिन वर्णों का उच्चारण किया जाता है उसे उसे हम लोग व्यंजन वर्ण कहते हैं, ठीक है। तो अब आप पूछोगे कि स्वर वर्ण की सहायता से क्या, तो अभी रिसेंटली मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया था क प्लस अ, है ना। तो यहाँ पे अ तो है, अ जो है वो तो स्वर वर्ण है और इस वर्ण का, ये जो क वर्ण है इसका उच्चारण इसकी सहायता से हम लोग कर रहे हैं, तो that is व्यंजन वर्ण। व्यंजन वर्ण की कुल संख्या 33 है। ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट संख्या है। कभी कभी ये पूछा जाता है कि बताइए स्वर वर्ण कितने, स्वर वर्ण कितने हैं या व्यंजन वर्ण कितने हैं, तो ये नंबर आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब व्यंजन वर्ण के भेद जो है, तो जितने भी टोटल 33 व्यंजन हैं उसको कैटेगराइज किया गया है, ठीक है। तो फर्स्ट है स्पर्श व्यंजन, तो क से लेकर म तक 25 टोटल होते हैं। ये 25 वर्ण जो है वो स्पर्श व्यंजन में आते हैं, ठीक है। अंतस्थ व्यंजन, तो अंतस्थ व्यंजन में ओनली फोर, चार वर्ण को रखा गया है, य, र, ल और व। ओके, ऊष्म व्यंजन क्या है, तो श, स, स एंड ह, ये चार जो है ये ऊष्म व्यंजन में आते हैं। ओके, नेक्स्ट है संयुक्त व्यंजन। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में एक क्वेश्चन तो इससे होता ही है, तो बी फोकस्ड ऑन दिस. संयुक्त व्यंजन होता क्या है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो देखिए जब दो या दो से ज़्यादा वर्ण को आपस में मिला के अगर हम कोई न्यू वर्ण बनाते हैं ना, तो वो संयुक्त व्यंजन कहलाता है। क्लियर। अब है इसमें कौन कौन से वर्ण हैं, तो मेनली जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं that is first है छ, क्षत्रिय, छ से क्षत्रिय है तो ठीक है छ, तो ये दो वर्ण से मिलके बना है क प्लस श। एक और चीज इसमें ना आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि मैंने यहाँ पे हलंत वाला छ लिया है, ठीक है। अगर कभी ऐसा हो कि इस तरीके से छ लिखा हुआ हो, ठीक है, और इसमें हलंत डाला हुआ ना हो, तो फिर आप इसमें कंफ्यूज मत होना, that will be क प्लस श प्लस अ, ठीक है। और अगर हलंत लगा हुआ है लाइक this, तो वहाँ पे अ का लास्ट में यूज नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट इज त्र, तो त्र के लिए त प्लस र, अगेन सेम थिंग, अगर वो हलंत नहीं लगा हुआ होगा then a will be used, ठीक है। ज्ञ, ज प्लस य, श्र, श प्लस र, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट संयुक्त व्यंजन है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले ले सकते हो ताकि आपको, वेट, मैं इसको क्लियर कर देती हूँ, ताकि आप बाद में इसका रिवीजन कर सको, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये आपका आज का टॉपिक था। नेक्स्ट टॉपिक में मैं आप लोगों को उच्चारण स्थान के बारे में बताऊंगी, ठीक है, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप एक उसको जानने के बाद, उसके ट्रिक को जानने के बाद आप काफ़ी ईजिली उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, और till that keep watching and please subscribe our channel. Thanks.